प्रिंट या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, आज तमाम मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक ही VIRUS का कब्जा है, CORONA COVID 19। इस बीच देश की राजधानी दिल्ली में करीब एक सौ बीस वृद्धाश्रमों में से निहाल विहार का वृद्धाश्रम किस दौर से गुजर रहा है? क्या वहां साफ सफाई की व्यवस्था है? क्या मास्क भरपूर है? क्या ग्लव्स है? वृद्धाश्रम को समय समय पर सैनिटाइज किया जा रहा है? क्या खाना, स्वास्थ्य एवं अन्य जरूरी चीज़ों का भी ध्यान रखा जा रहा है? ऐसे ही तमाम मुद्दों को लेकर हमने इस वृद्धाश्रम के संचालक तारकेश्वर सिंह से जानना चाहा। वृद्धाश्रम में रहने वाले वृद्धों का मुआयना किया। आइए आपको इस वीडियो के माध्यम से LIVE दिखाने का प्रयास करता हूं। नमस्कार, टाइम्स लाइव इंडिया में आपका स्वागत है। अभी हम मौजूद हूं निहाल विहार स्थित स्वर्ग वृद्धाश्रम। स्वर्ग वृद्धाश्रम के संचालक तारकेश्वर सिंह आपके स्क्रीन पर है। ये क्या कुछ बताएंगे COVID 19 और VIRUS, CORONA VIRUS के बीच अपने वृद्धाश्रम में रह रहे वृद्धों की सेवा और इनके साफ सफाई के लिए क्या कुछ करते हैं? जी तारकेश्वर जी।
हैं। हमारे यहाँ बुजुर्ग जो रहते हैं उनका सैनिटाइजर से हाथ धोआता हूँ और दिन में कम से कम जितने हैं उनका साबुन से भी हाथ धोने का बोलता हूँ। कुछ बुजुर्ग ऐसे हैं जो कि चल फिर नहीं सकते हैं तो उनको बेड पर ही हाथ धोआना पड़ता है, क्योंकि वो चलते फिरते नहीं है, इसलिए उनको बेड पर हाथ धोआना पड़ता है। और बाकी फिनाइल से सफाई करते हैं, रोज़ कपड़े बदले बदले जाते हैं, रोज़ इनको नहवाना धोआना होता है, यही सब यहाँ पर किया जाता है। फिर उसके बाद में आपको इनकी एक समस्या और है जो कि दूरी नहीं बनती है, बहुत नज़दीक नज़दीक पर है। क्या कारण क्या है कि जगह नहीं है, यही एक समस्या है। और सरकार की ओर से अभी तक कोई सरकारी सुविधा नहीं आई है, लेकिन एक दिन डॉक्टर आए थे एम्स के, देख कर गए हैं, लेकिन सरकारी जैसे कि CORONA पर कोई चेकिंग नहीं हुआ। और सैनिटाइजर में अ, अ, कोई दो आदमी आए थे, वो भी कराया उन्होंने, दो दिन सैनिटाइजर भी हुआ है इस इस आश्रम में। और आगे सरकार का जो अभी सैनिटाइजर वाला सिस्टम है अभी तक यहाँ पर दिल्ली के किसी आश्रम में नहीं हुआ है और स्वर्ग वृद्धाश्रम निहाल विहार में नहीं हुआ है। सब
क्योंकि ये VIRUS हाथ से और नाक, कान, मुंह और आंख से फैलता है। इस बीच यहाँ आने वाले लंगर चलाने वाले दानदाताओं के बीच किस तरह से आप साफ सफाई का ध्यान रखते हैं?
लंगर चलाने वाले को या तो दे देते हैं ना तो साथ में चलते हैं, और जाते समय उनका सैनिटाइजर से अपना हाथ धोने के लिए आने से पहले हाथ धोवाते हैं और फिर जाते समय भी उनका हाथ धोवाता हूँ सैनिटाइजर से।
सरकार का निर्देश है कि सोशल डिस्टेंस, सामान्य दूरी बनाए रखी जाए। आपके आश्रम में देख के ऐसा नहीं लगता कि दूरी का कोई ख्याल रखा गया है।
नहीं, देखिए पहले एक घर परिवार की तरह रहते थे हम, सेवा भाव की भावना थी, लोग आते थे, उनके पास जगह नहीं होती थी, रोड पर रहते थे, सड़क पर रहते थे।
हॉस्पिटल में लावारिस बच्चे छोड़ जाते हैं, मंदिर गुरुद्वारे पर बैठते थे, तो इनको जो है सो वहाँ पर जगह नहीं होती थी, तो वहाँ से पुलिस के द्वारा कोर्ट के ऑर्डर से यहाँ आते हैं। और हमारे पास आज के डेट में थोड़ी जैसे डिस्टेंस वाली बात हो गई है, वो बहुत बड़ी समस्या है, इसलिए सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए।
आपके वृद्धाश्रम में किसी तरह का शक, संभावना, संदेह है कि इन, इनके बीच फैल सकता है CORONA VIRUS?
हाँ देखिए, ये माने कि जैसे डब्ल्यू एच ओ या इंडिया के डॉक्टर या प्रधानमंत्री मोदी जी या और जो है सो लोग हैं, उन्होंने सलाह दिया है कि ये बात से इनकी दूरी बनाए रखना, साबुन से बार बार हाथ धोआना, इनकी बेड बिस्तर सफाई करना, उसके बाद में मुंह पर मास्क लगाना, सब मास्क लगाए हुए हैं, कुछ मास्क लगाए हैं कुछ नहीं लगाए हैं, मास्क लगाना, ये सब का ये सब दिया हुआ है। तो जो है सो जितना होता है वो कर रहे हैं, लेकिन थोड़ी सरकारी सुविधा मिल जाए तो इससे और बेहतर हो जाएगा, क्योंकि जनता आजकल बहुत कम आ रही है CORONA के डर से, आश्रम में बहुत कम लोग आ रहे हैं।
जी हाँ, वृद्धाश्रम वृद्धों की सेवा करते हुए आज आर्थिक रूप से जूझ रहा है और इस वृद्धाश्रम में एक चीज और है कि दानदाताओं के बीच कुछ कमी आई है, जिससे यहाँ का संचालन, खान पान में दिक्कत आ सकता है, आगे चल के इस तरह के सामना करना पड़ सकता है।
नहीं
दिल्ली से टाइम्स लाइव इंडिया की यह रिपोर्ट।
हाँ एक।